नमस्ते क्रियेटर्स, आईए YouTube Shorts Fund के बारे में बात करते हैं, जहां आप YouTube Partner कारेक्रम में शामिल हुए बिना अपने Shorts से पैसे कमा सकते हैं. हम आपको बताएंगे कि Shorts Fund क्या है, इसमें कौन हिस्सा ले सकता है, और Payment कैसे मिलती है, आईए जाने. सबसे पहले जानते हैं कि Shorts Fund क्या है? YouTube Shorts Fund एक 10 करोड डॉलर का फंड है, जिसे 2021 और 2022 के दौरान जरूरी शर्ते पूरे करने वाले Creators में बाता जाएगा. आप हर महिने इस पंड में 100 से लेकर 10,000 डॉलर तक का Shorts बोनस पा सकते हैं. यह आपके चैनल पर एक महिने में Shorts पर आने वाले Views और आपके दर्शकों की Location जैसी Performance Metrics के अधार पर तै की जाती है. Shorts बोनस पाने का हकदार कौन है? YouTube पर Original Shorts बनाने वाले Creators बोनस पा सकते हैं? यह बोनस वे Creators भी पा सकते हैं जो YouTube Partner कारेकरम में शामिल नहीं है. हम हर महिने हजारों Creators से इस आधार पर संपर्ख करेंगे कि उनके चैनल के Shorts वीडियो की Performance कैसी रही? Shorts पर आपकी Performance देखने के लिए सिर्फ Shorts वीडियो बनाये जाने के महिने में उस पर आए व्यूज नहीं गिने जाएंगे, बल्कि उन पर हर महिने आने वाले व्यूज के अधार पर Performance टै की जाएगी. ज़रूरी शर्ते हर महिने अपडेट होती है, इसलिए अगर आप किसी महिने में बोनस के हगदार नहीं बन पाते हैं, तो अगले महिने बन सकते हैं. इसलिए शॉर्ट्स के लिए नया कॉंटेंट बनाते रहें. किसी भी चानल को शॉर्ट्स बोनस दिये जाने की सूचना देने से पहले हम उसकी समिक्षा करते हैं. बोनस का हगदार बनने के लिए ये शर्ते पूरी करना जरूरी है. आपके चैनल से पिछले 180 दिनों में यूट्यूब पर एक ओरिजनल शॉर्ट्स वीडियो अप्लोड किया गया हो. आपका कंटेंट हमारे कम्यूनिटी दिशानिर्देशों, कॉपिराइट और कमाई करने से जुड़ी नीतियों का पालन करता हो. ऐसे चैनल बोनस के हगदा नहीं माना जाएगा, जिसे फिर से अपलोड किया गया हो. और जो ओरिजनल ना हो. जैसे कोई बदलाव किये बिना किसी फिल्म या टीवी शो की ख्लिप अपलोड करना, आप एक ऐसे देश में हो जहां गूगल ने यह योजना लागू की हो. आपकी उम्र इतनी हो कि कानू कानूनी उम्र से कम हैं, तो आपने गूगल खाता इस्तमाल करने के लिए अपने माता-पिता या कानूनी अभिभावक की परमीशन ली हो. अब देखते हैं कि अगर आप बोनस पाने के हगदार हैं, तो क्या होगा? सबसे पहले, आपको अपने शॉट्स बोनस पर दावा कर करना होगा. अगर आप बोनस पाने के हगदार हैं, तो आपको यूट्यूब से हर महीने 8-10 तारीक के वीज एक इमेल और सूचना मिलेगी, जिसमें आपसे बोनस पर दावा करने के लिए कहा जाएगा. दावा करना इसलिए जरूरी है, क्योंकि महीने की 25 तारीक तक बोनस पर दावा ना किया जाए, तो उसकी समय सीमा खतम हो सकती है. ध्यान रहे कि आपको हर महीने उस शौट्स बोनस पर दावा करना होगा, जिसके आप हकदार है. शौट्स बोनस पर दावा करने के लिए आपको दो काम करने होंगे, शर्ते स्विकार करना और अपने चैनल को कि आपको सिर्फ शर्ति स्विकार करनी होंगी और आपके बोनस पर आपका दावा सही माना जाएगा अगर आपके चैनल को किसी भी आजचन्स खाते से नहीं जोड़ा गया है तो आपसे कोई मौजूदा खाता जोड़ने या नया खाता बनाने के लिए कहा जाएगा इस प्रोसेस में मदद करने के लिए आपको ईमेल या यूट्यूब नोटिफिकेशन भेजा जाएगा किसी आजचन्स खाते को आपके चैनल से जुड़ने में कुछ दिन लग सकते हैं प्रोसेस पूरी होने के बाद हम आपको ईमेल भेज कर यह जानकारी देंगे कि बोनस पर आपका दावा मान लिया गया है या नहीं शौट्स बोनस पर दावा करने के बाद आपको पेमेंट कैसे मिलेगी अगर आपको कुछ समय पहले ही AdSense से payment मिली है तो अगले महीने की 216 तारीख के बीच आपको अगली payment मिलेगी उधारन के लिए अगर आपने अगस्त में Shorts बोनस पर दावा किया है तो आपको उसकी payment सितंबर में मिलेगी अगर आपको पहले कभी AdSense से payment नहीं मिली है तो आपको अपनी पूरी payment information, bank account number, bank का नाम देनी होगी ध्यान दे कि इस प्रोसेस में कई महीने लग सकते हैं लिकिन अगर आपने बोनस पर दावा कर लिया है तो payment जारी किये जाने तक आपका balance AdSense खाते में ही रहता है जब आपका AdSense खाता payment पाने के लिए पूरी तरह से सेट हो जाएगा तो आपको महीने की 21 से 26 तारीख के बीच payment की जाएगी अगर आप किसी MCN या network का हिस्सा है तो आपकी शौर्ट्स बोनस का payment भी वे ही करेंगे आईए एक उधारन के साथ शौर्ट्स बोनस payment की टाइम लाइन को फिर से समझे मान ले कि अगस्त में शौर्ट्स की performance के अधार पर आप बोनस के हगदार है आपको सितंबर की शुरुवात में सूचित किया जाएगा कि 25 सितंबर तक आप अपने बोनस पर दावा कर ले जब आप बोनस पर दावा करने के चरणों को पूरा कर लेते हैं तो आपको एड़सें से payment मिलने तक इंतजार करना होगा अगर आप payment पाने के लिए प्रोसेस पूरा कर चुके हैं तो बोनस पर दावा करने के बाद महिने की 216 तारीक के बीच आपको payment मिलेगी या आपने सितंबर में बोनस पर दावा किया है इसलिए आपको अक्टूबर में payment मिलेगी अगर आपने AdSense में पेमेंट की पूरी जानकारी नहीं दी है तो इन चर्णों को पूरा करने के बाद ही आपको पेमेंट मिलेगी और याद रहे कि यह प्रोसेस हर महिने दोहराया जाएगा YouTube Shorts Fund हमारे सफर का पहला कदम है जिससे Creators को अपने Shorts से पैसे कमाने में मदद मिलेगी हम समय समय पर अन्यदेश और सुविधाय भी जोड़ते रहेंगे इसलिए संपर्क में बने रहें हमने अभी जो जानकारी दी है उसके बारे में ज्यादा जानने के लिए ब्योरे में दिये गए लिंक को देखे एक शानदा Shorts Community बनाने में मदद करने के लिए और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद